नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. दोस्तों आज के समय में आप दोबारा से इधर देख रहे होंगे जो अच्छे अच्छे स्टॉक्स है इधर डिस्काउंट प्राइस पर मिल रहे हैं, लेकिन जो हमारा फेवरेट स्टॉक है दोस्तों आज तीन परसेंट अपर मूवमेंट के साथ इधर ट्रेड कर रहा है। बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं दोस्तों, जो हमारा फेवरेट स्टॉक है वो है विकास इकोटेक लिमिटेड। अगर आप लोग देखेंगे तीन परसेंट से लेकर पांच परसेंट तक के दोस्तों बीच में इधर जो आपको अपर मूवमेंट इस स्टॉक में दिखाई देगी। अब आप लोग पूछेंगे कि ऐसा क्या है दोस्तों, सबसे पहले तो आज के समय में जो इनकी आर एन डी यूनिट्स है, जो पीछे मैंने इनको इनके ऊपर दोस्तों एक वीडियो बनाई थी, इसको रिकॉग्नाइजेशन मिला था। उसके बाद इनका जो कोलेब्रेशन हुआ है अलग अलग जो विदेश की कंपनियों के साथ, तो दोस्तों अभी अभी मीडिया रिलीज आया है विकास इकोटेक लिमिटेड कंपनी की तरफ से, जो इनकी आर एन डी यूनिट्स है उसका कोलेब्रेशन हुआ है और इसका जो इंपैक्ट है स्टॉक पर आज की डेट में आपको देखने को भी मिलेगा। तीन परसेंट की जो अपर मूवमेंट है इधर भैया स्टॉक में आप लोगों को दिखाई देगी। आप लोगों को इधर स्क्रीन पे नहीं दिखा रही दे रहा होगा, चलिए मैं लेकर चलता हूं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। और भैया विकास इकोटेक लिमिटेड जो हमारा फेवरेट स्टॉक है उसके अंदर जो मीडिया रिलीज है वो क्या है और स्टॉक आज के समय में कहां पर ट्रेड कर रहा है, तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो फाइनली दोस्तों आप लोग इधर देख रहे होंगे जो विकास इकोटेक लिमिटेड का जो स्टॉक्स है, अगर हम इसका सेक्टर की बात करते हैं दोस्तों ये आ जाता है स्पेशलिटी जो केमिकल सेक्टर से। तीन रुपये चालीस पैसे पर ट्रेड इधर कर रहा है। तीन परसेंट की जो अपर मूवमेंट है इधर आज के समय में आपको स्टॉक के अंदर भैया दिखाई दे जाएगी, क्योंकि दोस्तों जो मीडिया रिलीज है, जो खबर ही ऐसी आई है, मैं वो पूरी खबर पहले भैया इधर जो मीडिया रिलीज है कवर कर देता हूँ। देखिए जो हमारा जो स्टॉक्स है उसका एनएसई सिंबल है जो vikas eco, जो बीएसई स्क्रिप्ट कोड है वो है five three zero nine six one. दोस्तों जो, जो इनकी बिजनेस अपडेट आई है, जो इनकी आर एन डी डिवीजन है यानी जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो डिवीजन है उनका कोलेब्रेशन हुआ है जो King Khalid University है सऊदी अरब की, उसके साथ दोस्तों इनका जो भैया कोलेब्रेशन हो गया है आगे आने वाले प्रोजेक्ट के साथ। दोस्तों इधर मैं थोड़ी जो, जो टेक्निकल टर्म्स है वो यूज करूंगा, क्योंकि भैया जो ये बिजनेस है वो टेक्निकल टर्म के अंदर ही कवर हो सकता है। देखिए जो विकास इकोटेक लिमिटेड है अनाउंस किया कि जो इनकी जो आर एन डी डिवीजन है वो कोलेबोरेशन हुआ है King Khalid University दोस्तों जो सऊदी अरब की है, जो कोलेबोरेशन है दोस्तों जो स्ट्रेंथ है जो इनकी आर एन डी एक्टिविटीज है उसको प्रोवाइड करेगा, नई नई जो टेक्नोलॉजी है उसके ट्रांसफर में इंप्रूविंग दोस्तों जो इनके जो प्रोडक्ट ऑफरिंग के अंदर जो इनकी आर एन डी डिवीजन है विकास इकोटेक की, आपको पता है पहले मैंने वीडियो बनाई थी जो डी एस I R जो रिकॉग्नाइज्ड है फुली रूप से, आज से लगभग दो या तीन महीने पहले मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाई थी। कहां से? Ministry of science and technology government of India की तरफ से। आप जानकर दोस्तों एक बात हैरान हो जाएंगे कि विकास लाइफ केयर की जो डी जो आर एन डी यूनिट्स है और जो विकास इकोटेक की जो आर एन डी यूनिट है, यानी जो दोनों आर एन डी यूनिट है, दोनों आर एन डी यूनिट है दोस्तों डी एस I R से दोस्तों पूरी तरह से रिकॉग्निशन है, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से दोनों दोस्तों जो ये आर एन डी यूनिट है वो पूरी तरह से वही सर्टिफाइड है।
देखिए इधर आप लोग देख रहे होंगे कि भैया जो इनकी जो आर एन डी यूनिट है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, जो रिसेंटली दोस्तों अभी है जो patent in collaboration with the King Khalid University Abha 62529 Saudi Arab. देखिए जो ये कोलोब्रेशन कर रहे हैं ना, ये टेक्निकल वर्ड है, process for the designing of conducting a polymer nano composite on activated carbon membrane of the removal of bacterial contamination from the polluted waste water. देखिए सीधा सीधा समझ लीजिए दोस्तों, जो वेस्ट वाटर होता है उसको पता है कि उसके अंदर जो, जो बैक्टीरियल जो कंटेमिनेशन होता है उसके रिमूवल के लिए जो कार्बन के मेम्ब्रेन आते हैं, जैसे हम लोग, आप लोगों ने देखा होगा हम घरों के अंदर जो पानी फिल्टर करते हैं ना, तो फिल्टर के अंदर दोस्तों कार्बन के जो मेम्ब्रेन लगे होते हैं हमारे घरों में, सेम दोस्तों उसी तरह का भैया जो पॉलीमर नैनो कंपोजिट्स और जो एक्टिवेटेड जो कार्बन मेम्ब्रेन है, जो बैक्टीरियल कंटेमिनेशन को, जो पोल्यूटेड वेस्ट वाटर को उससे जो रिमूवल करेगा, दूर करेगा, उससे रिलेटेड भैया इधर है जो इनका कोलेबोरेशन हुआ है। और आपको भी पता जो सऊदी अरब जैसे जो देश हैं दोस्तों, उधर पानी की कितनी ज़्यादा दिक्कत है, उधर प्रॉब्लम है पानी की। तो उधर दोस्तों वो उनकी कोशिश यही रहती है कि भैया जितना भी पानी है उसको पूरी तरह से दोस्तों जो वेस्ट वाटर है उसको पूरी तरह से साफ सूफ करके उसको यूज किया जा सके। तो बहुत ज़्यादा डिमांड है आज की डेट में सऊदी जैसे जो अरब के जो देश हैं उधर। और इसी के साथ दोस्तों जो King Khalid University है उसके साथ जो आर एन डी डिवीजन है Vikas Ecotech का, इनका कोलेबोरेशन हुआ है। जो इनका दोस्तों जो प्रोडक्ट है, यानी जो आने वाला प्रोजेक्ट है भैया, जो पॉलीमर नैनो कंपोजिट्स ऑन जो एक्टिवेटेड कार्बन मेम्ब्रेन है for the removal of bacterial contamination from the polluted waste water. भैया देखिए ये टेक्निकल टर्म है, ज़्यादा इसके बारे में समझोगे तो फिर नेट के ऊपर सर्च कर लेना। ओवरऑल देख लीजिए दोस्तों, जो वेस्ट वाटर है उसके ऊपर जो कंटेमिनेशन है, जो बैक्टीरियल है वो ना हो, उसको रिमूवल के लिए जो भैया जो इनका कोलेबोरेशन हो गया है, इनकी जो आर एन डी यूनिट है, तो एक बहुत ही अच्छी अपडेट है भैया जो इनके प्रोजेक्ट के ऊपर। अगर आप King Khalid University के बारे में अगर ब्रीफ चाहते हैं तो देखिए इधर मिल जाएगा। जो King Khalid University है दोस्तों, जो ये साउथर्न ईस्टर्न है, जो किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया में है, और जो पूरी तरह से मिनिस्ट्री ऑफ जो एजुकेशन है वहाँ की सरकार के द्वारा भैया पूरी तरह से इधर जो एफिलिएटेड है। और अगर आप देखेंगे कि भैया जो 200 यूनिवर्सिटी इन द वर्ल्ड और 2000 यूनिवर्सिटी, ये पूरी डिटेल है भैया, आप लोग इधर पढ़ सकते हैं। और अगर Vikas Ecotech की भी आप डिटेल पढ़ना चाहते हैं तो वो भी दे रखा है भैया। जो Vikas Ecotech लिमिटेड है, दिल्ली बेस्ड कंपनी है, जो बिजनेस है स्पेशल, जो पॉलीमर्स है, स्पेशलिटी एडिटिव्स हैं, जो केमिकल है, प्लास्टिक एंड रबड़ इंडस्ट्रीज है, उनके अंदर दोस्तों मेनली वर्क करती है। तो ये कोलोब्रेशन हुआ है। अब चलते हैं कि भैया जो Vikas Ecotech का जो स्टॉक है उसके अंदर क्या दोस्तों जो टेक्निकल fundamental analysis है वो भी हम इस वीडियो में देख लेते हैं। देखिए आज के डेट में जो Vikas Ecotech लिमिटेड का जो स्टॉक है दोस्तों वो ट्रेड करा है तीन रुपये चालीस पैसे पर, तीन परसेंट की जो अपर मूवमेंट स्टॉक ने दी है। अगर हम इसके अंदर दोस्तों अपॉर्चुनिटी देखेंगे स्टॉक में, सबसे पहले अपॉर्चुनिटी है जो कंपनी का जो टी टी एम पी ई है, प्राइस अर्निंग रेशो है, वो तीन साल में से दोस्तों तो लेस देन है, तो एक बेस्ट, बेस्ट टाइम हो जाता है इस कंपनी के स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने का। और जो ईपीएस ग्रोथ है दोस्तों वो भी इधर जो अच्छा आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप कंपनी के फाइनेंशियल देखेंगे तो देखिए फाइनेंशियल में अगर हम देखते हैं इधर अगर हम रेवेन्यू देखते हैं तो 2021 में 116 करोड़ था, जबकि 2022 में ये 250 करोड़ पहुंच गया, डबल से ज़्यादा का इधर दोस्तों जो जंप दिया है। अगर आप नेट प्रॉफिट देखेंगे इधर 2021 में माइनस चौदह करोड़ था, लेकिन 2022 में जो नेट प्रॉफिट है एक करोड़ प्लस में हो गया था। अगर आप रिटर्न ऑन इक्विटी देखते हैं तो देखिए जो रिटर्न ऑन इक्विटी है 2021 में माइनस थी, लेकिन इधर 2022 में ये प्लस में हो गया 0.61। और जो डेट टू इक्विटी है यानी कंपनी अपना जो डेट है दोस्तों लगातार कम कर रही है, तो भैया ये एक अच्छी अपडेट है। अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे, देखिए पब्लिक के पास 89.64% की शेयर होल्डिंग पैटर्न है, प्रमोटर के पास है इधर 9.29 की, और अगर आप एफ आई आई देखते हैं तो 1.08 इधर जो F I I N foreign investment है। अगर आप चार्ट देखेंगे इसका भैया जो एडवांस चार्ट है, देखिए अगर मैंने इस लेवल के ऊपर पहले आपको ये स्टॉक बाय करने की सलाह दी थी दो रुपये नब्बे पैसे के आसपास, उसके बाद से देखिए जो भैया जो चार रुपये पंद्रह पैसे स्टॉक गया था, तो यहाँ पर लगभग सत्तर से लेकर पचहत्तर परसेंट का जो भैया रिटर्न है इधर से हम कमा सकते थे। अगर इस लेवल के ऊपर फिर मैंने दोबारा एक वीडियो के थ्रू आपको बताया था कि तीन रुपये पाँच पैसे के आसपास आप बाय कर सकते हो, लेकिन अगर आज की डेट में देखोगे तीन रुपये तीस पैसे के आसपास स्टॉक ने एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम किया, तो मेरे हिसाब से इस लेवल से भी भैया जो है हम अपनी जो बाइंग है बना सकते हैं बाय the SIP mode. तो दोस्तों ये थे इसके टेक्निकल और fundamental analysis. दोस्तों मैं दोबारा से जो मीडिया रिलीज एक बार और कवर करना चाहूंगा कि जो Vikas Ecotech लिमिटेड की जो आर एन डी डिवीजन्स है भैया उनका कोलैबोरेशन हो गया है King Khalid University के साथ, जो कि एक सऊदी अरेबिया में है। जो इनका दोस्तों ऑन कमिंग जो ऑन गोइंग जो प्रोजेक्ट है उसका अगर हम बात करें फिर से टेक्निकल दोस्तों वर्ड इधर आएगा, तो जो इनका प्रोजेक्ट का नाम है वो है भैया जो प्रोसेस है for the designing of the conducting polymer nano composite on activated carbon membrane for the removal of bacterial contamination from polluted waste water. ये थोड़ा सा <laughs> बड़ा हो गया है टेक्निकल वर्ड, लेकिन भैया सीधी सी ओवरऑल बात मैं आपको बता दूं, जैसे दोस्तों जो हमारा फिल्टर है, फिल्टर के अंदर जो कार्बन मेम्ब्रेन रहता है जो पानी को साफ करता है, जो नेक्स्ट इनका प्रोजेक्ट आ रहा है उसके ऊपर दोस्तों जो इनकी है सऊदी अरब के जो यूनिवर्सिटी है उसके साथ इधर कोलेब्रेशन हो गया। फाइनली दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी रही, अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, कोई कमेंट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।